नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Roshan Sah Study Point पे। ये वीडियो part-2 होने वाली है chapter 10 का। तो इसमें हमारा पहला टॉपिक है नियोजित बस्तियां। तो प्रश्न बनता है नियोजित बस्तियां किसे कहते हैं तथा इसकी विशेषताएं क्या हैं। ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है, आ भी सकता है। तो नियोजित बस्तियां सरकार द्वारा बनाई जाती हैं जिसमें विशेष ग्रामीणों से जमीन को उनकी स्व इच्छा द्वारा लिया जाता है तथा उसके बाद बस्तियों की स्थापना की जाती है। इसके अंतर्गत क्या होता है, नालियां, सड़कें, सड़कें निर्माण, भवन निर्माण से पहले ही होता है। भवन निर्माण के बाद लोगों को वहां बसाया जाता है। जो नियोजित बस्तियां होती है उसमें क्या होता है, जो ग्रामीण लोग होते हैं उनकी इच्छा, इच्छा से जमीन को ले लिया जाता है, यानी सरकार उन्हें खरीद लेती है। तत्पश्चात क्या होता है कि वहां पे पहले नालियों का निर्माण किया जाता है, फिर भवनों का निर्माण किया जाता है, जैसे कि नियोजित प्रकार से। जैसे कि आपने हड़प्पा सभ्यता में पढ़ा होगा, आप 12th class में है तो हिस्ट्री में, तो इसी प्रकार से क्या होती है, नियोजित बस्तियां होती हैं। इन बस्तियों में क्या होता है, प्रत्येक प्रकार की सुविधाएं उपलब्ध होती हैं, जैसे कि जल, बिजली, भवन आदि की व्यवस्था सुनिश्चित होती है, जिससे क्या होता है, व्यक्तियों का जीवन सरल होता है, आसानी से व्यतीत होती है। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है ग्रामीण बस्तियों के प्रतिरूप। जो ग्रामीण बस्तियां होती हैं उनके प्रतिरूप कितने हैं, तो ग्रामीण बस्तियों के मुख्यतः तीन प्रतिरूप बताए गए हैं, विन्यास के आधार पर, कार्यों के आधार पर और बस्तियों की आकृति के आधार पर। तो पहला हमारा है विन्यास के आधार पर, यानी कि उनका विन्यास किस प्रकार से किया गया है। तो ब्रा-, ग्रामीण बस्तियों के मुख्य प्रकार हैं मैदानी, मैदानी ग्राम, पठारी ग्राम, तटीय ग्राम, वन ग्राम तथा मरुस्थलीय ग्राम। तो इस प्रकार से उनका विन्यास किया गया है कि मैदानी ग्राम होता है, पठारी ग्राम होता है, तटीय होता है, वनीय होता है तथा मरुस्थलीय होता है। दूसरा है हमारा कार्य के आधार पर, यानी वहाँ पे कार्य क्या होता है उसके आधार पर क्या ग्राम का बंटवारा किया जाता है। तो कार्य के आधार पर बसे बस्तियों में कृषि ग्राम, मछुआरों के ग्राम, लकड़हारों के ग्राम, पशुपालन ग्राम आदि आते हैं। यानी कि जो ग्राम जो है जिस प्रकार की कार्य करता है, विशेष प्रकार के कार्य करता है, उसे कार्यों के आधार पर, यानी जिस ग्राम में मस-, पशुपालन ज्यादा होता है तो वहां पे क्या करते हैं, उसे पशुपालन ग्राम बोल देते हैं। जहाँ पे मछलियां लोग ज्यादा पकड़ते हैं तो उसे मछुआरों का गांव यानी मछु-, मछुआरों ग्राम बोल देते हैं। जहाँ पे कृषि ज्यादा होता है तो कृषि ग्राम बोला जाता है। हमारा अगला है बस्तियों की आकृति के आधार पर, यानी तीसरा है बस्तियों की आकृति के आधार पर। तो इस प्रकार की बस्तियों में कई प्रकार की ज्यामितियां आकृतियों की बस्तियां हो जाती हो सकती हैं, जैसे कि रेखीय आकार की, आयताकार की, वृत्ता आकार की, तारे के आकार की, टीके आकार की और चौक, पट्टी, दोहरे ग्राम इत्यादि। यानी जो बस्तियों की आकृति के आधार पर बताया गया है तो इस प्रकार से उनका विन्यास हो सकता है। तो पहला है हमारा रेखिक प्रतिरूप। तो इस प्रकार की बस्तियों में मकान सड़कों, रेल लाइनों, नदियों, नहरों, घाटियों के किनारे अथवा तटबंधों पर स्थित होते हैं। तो इस प्रकार के जो मकान होते हैं रेखीय प्रतिरूप, वो जैसे कि रेखा के समान खींचे होते हैं, जो बस्तियां होती है बसी होती हैं। तो रेखा के समान जो जो चीजें आती हैं आप उससे रिलेट कर सकते हैं। जैसे कि रेल लाइन है सीधी होती है, नदी होती है सीधी होती है, घाटी होती है, तो इनके क्या होते हैं तट होती है वो भी सीधी होती है। तो इनके किनारे जो बस्तियां बसती हैं तो उसे क्या करते हैं, रैखिक प्रतिरूप कहते हैं। दूसरा है आयताकार प्रतिरूप। ग्रामीण बस्तियों का यह प्रतिरूप सम, समतल क्षेत्रों अथवा चौड़ी अंतरा पर्वतीय घाटियों में पाया जाता है। इस प्रकार की बस्तियों में सड़कें आयताकार होती हैं जो एक दूसरे को समकोण पर काटती हैं। ग्रामीण बस्तियों का ये जो प्रतिरूप होता है क्या होता है, समतल क्षेत्रों में पाया जाता है और चौड़ी अंतरा पर्वतीय घाटियों में। तो ये जो बस्तियां होती है जो आयताकार होती हैं एक दूसरे को क्या करती हैं, समकोण पर काटती हैं। तीसरा है हमारा वृत्ताकार प्रतिरूप। इस प्रकार के गांवें झीलें एवं तालाबों आदि के चारों ओर बस जा, जाने के कारण विकसित होते हैं। कभी-कभी ग्राम को इस योजना से बसाया जाता है कि उसके बीच का भाग खुला रहे, जिससे पशुओं को रख रखा जाए रखा जाए जिससे उन्हें जंगली जानवरों से सुरक्षित रखा जा सके। तो क्या होता है, जो वृत्ताकार प्रतिरूप होता है ना, उनसे क्या एक तरीके से बसाया जाता है, जैसे कि झील के किनारे जो झील और तालाबें होती हैं क्या होती हैं, वो गोल होती हैं उनकी प्रतिमा। तो इस प्रकार से उसका क्या किया जाता है, उसको बनाया जाता है ताकि जो जो घर में जो पशुपालन है उसको ध्यान ध्यान दिया जा सके जो जंगली जानवर है उनसे। और हम पॉइंट है तारे के आकार का प्रतिरूप। तो ऐसी बस्तियां जहां मार्ग आकर एक स्थान पर मिलते हैं और उन मार्गों के सहारे मकान बन जाते हैं, वहां पर तारे के आकार की बस्तियां विकसित होती हैं। जहाँ पे क्या होता है, कई मार्गे आकर मिलती हैं और जैसे क्रॉसिंग का लाइन बन जाता है, तो क्या होता है क्रॉसिंग पे जो क्या होती है, लोग क्या करते हैं अपना मकान बनाना शुरू कर लेते हैं उसके किनारे किनारे पर। तो इस प्रकार से क्या होता है, तारे के आकार का प्रतिरूप विकसित हो जाता है। पांचवा है हमारा टी आकार, वाई आकार तथा क्रॉस आकार। तो टी आकार की बस्तियां सड़क के तिहाई पर विकसित होती हैं, जबकि वाई आकार की बस्तियां उन क्षेत्रों में पाई जाती हैं जहां पर दो मार्ग आकर तीसरे मार्ग से मिलते हैं। क्रॉस आकार की बस्तियां चौराहे पर प्रारंभ होती हैं, जहां चौराहे से चारों दिशा में वापस शुरू हो जाता है। हमारा छठा है दोहरे ग्राम।
इन बस्तियों का विस्तार नदी पर पुल या फेरी के दोनों ओर होता है। जो दोहरे मार्गिक वाले होते हैं या इनका निर्माण कहाँ पे होता है, नदी के पुल या फेरी के दोनों ओर होता है। तो इस प्रकार से क्या हुआ है, बस्तियों की आकृति के आधार पर ये पांच प्रकार, छह प्रकार बताए गए हैं। आप इन्हें लर्न कर लीजिएगा अच्छे से। अगला टॉपिक है ग्रामीण बस्तियों की समस्याएं, यानी जो ग्रामीण बस्तियां हैं उनकी समस्याएं क्या है। तो पहला पॉइंट रहेगा हमारा, विकासशील देशों में ग्रामीण बस्तियों की संख्या अधिक है एवं आधारभूत ढांचा भी अविकसित है। जो विकासशील देश हैं क्या है, वहाँ पे बस्तियों की संख्या अधिक है, ग्रामीण बस्तियों की संख्या अधिक है, परंतु जो उनका जो ढांचा है ना वो अविकसित है। जो आधारभूत ढांचा है वो क्या है, अविकसित है, जिसके कारण क्या होती है, समस्याएं उत्पन्न होती हैं। दूसरा पॉइंट है, विकासशील देशों में ग्रामीण बस्तियों में जल की आपूर्ति भी अपर्याप्त नहीं है। पर्वतीय एवं शुष्क क्षेत्रों में निवासी को पेयजल हेतु लंबी दूरियां तय करनी पड़ती हैं। जो विकासशील देश हैं उनमें क्या है, जो ग्रामीण बस्तियां हैं उनमें क्या जल आपूर्ति भी पर्याप्त नहीं है। उनको जो पर्वतीय एवं शुष्क क्षेत्रों में रहते हैं उनको लंबी दूरियां तय करनी पड़ती है केवल जल के लिए। दूसरा पॉइंट है जल जनित बीमारियां, जैसे हैजा, पीलिया आदि सामान्य है। दक्षिण एशिया के देश प्राय बाढ़ एवं सूखे से ग्रस्त रहते हैं। सिंचाई सुविधाएं कम होने से कृषि कार्य पर भी प्रभाव पड़ता है। तो जलजनित बीमारियां भी होती हैं और क्या होता है, जो दक्षिण एशिया के देश हैं वहाँ पे क्या है, सूखे ग्रस्त हैं और सिंचाई की सुविधा कम है, जिस कारण कृषि पर प्रभाव पड़ता है। चौथा पॉइंट है शौचालय एवं कूड़ा घर कचरा निस्तार की सुविधाएं नगण्य है, यानी कि वहां पे ना के बराबर है शौचालय और कूड़ा घर की समस्याएं, जिससे इन क्षेत्रों में क्या होता है, स्वास्थ्य से संबंधित समस्याएं रहती हैं। जो ग्रामीण बस्तियां हैं उनमें क्या शौचालय, कूड़ा कचरा का निस्तार करने का कोई अच्छा सुविधा नहीं है, जिसके कारण कई समस्याएं उत्पन्न होती हैं। पांचवा पॉइंट रहेगा कच्ची सड़क एवं आधुनिक संचार के साधनों की कमी भी यहाँ की प्रमुख समस्याएं हैं। वर्षा ऋतु में इन क्षेत्रों का संपर्क आसपास के क्षेत्रों से कट जाता है। जो ग्रामीण बस्तियां होती हैं यहाँ पे कच्ची सड़कें होती हैं, जिस कारण क्या होता है, जब बारिश बाढ़ जैसी समस्याएं उत्पन्न आती हैं होती हैं तो जो शहर होते हैं उनसे क्या होता है, इनका संपर्क बिल्कुल ही टूट जाता है, क्योंकि यहाँ पे ना तो संचार की सुविधा होती है ना ही सड़क की। तो इस प्रकार ये क्या है, ग्रामीण बस्तियों की समस्याएं हैं।